हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने इस यूट्यूब चैनल पर। इस वीडियो में हम देखेंगे प्रतिशत को यानी percentage को एकदम बेसिक से। तो चलिए शुरू करते हैं। प्रतिशत का मतलब होता है प्रति सैकड़ा, प्रति सैकड़ा यानी कि हम कह सकते हैं प्रतिशत वह भिन्न है, इसे हम कह सकते हैं कि प्रतिशत वह भिन्न है जिसका हर सौ होता है, जिसका हर सौ यानी हंड्रेड होता है। जैसे एग्जाम्पल में हम देख सकते हैं दस परसेंट अगर जो हम देख रहे हैं तो दस परसेंट को हम लिखते हैं दस बटा सौ, यानी ये दस बटा सौ एक भिन्न है और इस भिन्न का जो हर है वो सौ है। ये हम पंद्रह परसेंट लिख सकते हैं, तो पंद्रह परसेंट को हम लिखेंगे पंद्रह बटा सौ। ऐसे ही बीस परसेंट बराबर हो जाएगा बीस बटा सौ, यानी प्रतिशत वह भिन्न है जिसका हर सौ होता है। प्रतिशत को यदि हमें भिन्न में चेंज करना हो, जैसे हम प्रतिशत को भिन्न में चेंज कर रहे हैं, तो यदि प्रतिशत को भिन्न में चेंज करेंगे तो सौ से भाग देंगे। क्या करेंगे हम, सौ से भाग दे देंगे। यदि भिन्न को प्रतिशत में चेंज करना है तो सौ से गुणा कर देंगे। कोई भी संख्या दिया गया हो तो अगर जो प्रतिशत को हमें भिन्न में चेंज करना है तो सौ से भाग देते हैं, और भिन्न को प्रतिशत में चेंज करना होता है तो सौ से गुणा करते हैं। जैसे एग्जाम्पल में एक बटा दो भिन्न है, इसको हमें प्रतिशत में चेंज करना है तो हम सौ से गुणा कर देंगे, तो ये हो जाएगा दो पाँच दस यानी पचास हो जाएगा। इसे हम लिख देंगे पचास परसेंट। दूसरा है, जैसे मान लीजिए एक बटा तीन है, एक बटा तीन को हमें प्रतिशत में चेंज करना है तो सौ से गुणा कर देंगे और इसको हम लिखेंगे तैंतीस सही तीन एक बटा तीन परसेंट। कैसे, तीन तिरिका नौ, यहाँ तीन आ गया, यहाँ दस हो गया, फिर तीन तिरिका नौ, फिर एक बचा और एक बटा तीन, ये हो जाएगा तैंतीस सही एक बटा तीन। वैसे एक बटा चार को और लिखना रहेगा, एक बटा चार भिन्न है, उसमें हम सौ का गुणा कर देंगे तो ये प्रतिशत में चेंज हो जाएगा, तो चार से सौ को काट देंगे, ये हो जाएगा पच्चीस, यानी ये हो जाएगा पच्चीस परसेंट। इसको हम भी डिवाइड किए हैं तो तैंतीस सही एक बटा तीन आया है। उसी एक बटा पाँच, एक बटा पाँच को जब प्रतिशत में चेंज करेंगे तो सौ से गुणा करेंगे, पाँच दूना दस, ये हो गया बीस, यानी ये हो जाएगा बीस प्रतिशत। उसे एक बटा छः को प्रतिशत में चेंज करने के लिए सौ से गुणा किए हैं। उसके बाद इसको सॉल्व करेंगे तो दो तिया छः और ये दो पाँच छः दस, यानी ऊपर पचास हो जाएगा, नीचे तीन हो जाएगा। अब इसको सॉल्व करेंगे तो तीन से पचास काटेंगे तो तीन एक कम तीन, ये बीस हो जाएगा, तीन छः के अट्ठारह, यहाँ दो बचेगा, ये दो बटा तीन यानी सोलह सही दो बटा तीन परसेंट। ये एक बटा छः का मान हो जाएगा सोलह सही दो बटा तीन परसेंट। ऐसे ही एक बटा सात, इसको यदि हमें चेंज करना है भिन्न, ये भिन्न है, इसको हम percentage में चेंज करेंगे तो सौ से गुणा करेंगे। अब इसको सॉल्व करेंगे तो सात एक कम सात, यहाँ तीस हो जाएगा, सात चौक अट्ठाईस, ऊपर दो बचेगा बटा सात परसेंट। एक बटा आठ को हम percentage में चेंज करेंगे तो सौ से गुणा करेंगे, फिर इसको सॉल्व करेंगे, चार दूना आठ, चार दूना आठ, चार पचे बीस, यानी हो जाएगा पच्चीस बटा दो। इसको सॉल्व करेंगे तो दो एक कम दो, दो दूना चार, फिर यहाँ एक बचेगा तो हो जाएगा एक बटा दो परसेंट, यानी बारह सही एक बटा दो परसेंट। ये किसका मान है? एक बटा आठ का मान है, जब इसे हम percentage में चेंज कर रहे हैं। ऐसे ही एक बटा नौ अगर जो रहेगा, इसको हमें percentage में चेंज करना है तो सौ से गुणा करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे तो नौ एक कम नौ, यहाँ एक बचा फिर दस, फिर नौ एक कम नौ, फिर एक बचा एक बटा नौ परसेंट। एक बटा दस को percentage में चेंज करने के लिए सौ से गुणा, फिर इसको सॉल्व कर देंगे तो हो जाएगा दस परसेंट। यहाँ हमने भिन्न को percentage में चेंज किया है। और जो कोई संख्या दिया हुआ है, जैसे मान लीजिए चार दिया हुआ है, इसको हम percentage में चेंज करेंगे तो सौ से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा चार सौ परसेंट। आठ दिया हुआ है तो आठ को हम percentage में चेंज करेंगे तो सौ से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा आठ सौ परसेंट। कोई भी भिन्न दिया हुआ है उसको हमें percentage में चेंज करने के लिए सौ से गुणा किया जाता है, जितना आएगा वही percentage हो जाएगा। यदि हमें percentage को भिन्न में चेंज करना है, जैसे मान लीजिए दिया हुआ है अस्सी परसेंट, अब अस्सी परसेंट को हमें भिन्न में चेंज करना है तो हम सौ से percentage को हटाएंगे, सौ से भाग दे देंगे, अस्सी बटा सौ, जीरो से जीरो कट जाएगा, दो से काटेंगे, दो चौकाट दो पच्चीस दस, ये हो जाएगा चार बटा पाँच, ये भिन्न में हो गया। इसी तरीके से यदि नब्बे परसेंट दिया हुआ है, इसको हमें जब भिन्न में चेंज करना है तो percentage को हटाएंगे, percentage को हटाएंगे तो सौ से भाग दे देंगे। अब यहाँ हम डिवाइड करेंगे तो जीरो से जीरो कट जाएगा, ये हो जाएगा नौ बट्टा दस। ऐसे ही एक सौ पचास परसेंट दिया हुआ है, इसको भिन्न में चेंज करना है तो एक सौ पचास percentage को हटाएंगे, सौ से भाग दे देंगे, तो यहाँ जीरो से जीरो कट जाएगा, पाँच तिया पंद्रह और पाँच दूना दस, ये हो जाएगा तीन बटा दो, ये भिन्न में चेंज हो गया। ऐसे ही दो सौ पचास दिया हुआ है, दो सौ पचास परसेंट, इसको यदि भिन्न में चेंज करना है तो दो सौ पचास बटा सौ, जीरो से जीरो कट जाएगा, पाँच दूना दस, पाँच पचे पच्चीस, यानी ये हो जाएगा पाँच बटा दो, आंसर हो जाएगा ये। अब हम क्वेश्चन से percentage को सॉल्व करेंगे। पहला क्वेश्चन है, अगर किसी संख्या में उस संख्या का 25% जोड़ दिया जाए तो वह संख्या 750 हो जाती है, तो प्रारंभिक संख्या ज्ञात कीजिए। तो यहाँ दिया हुआ है 25%, 25% को हमें भिन्न में चेंज करना है तो हम लिखेंगे इसको पच्चीस बटा सौ। इसको सॉल्व करेंगे तो पच्चीस चौका सौ होता है, यानी इसका मान हो जाएगा एक बटा चार। क्वेश्चन क्या है कि अगर किसी संख्या में उस संख्या का 25%, तो चार का 25% एक होगा। यदि हम चार का 25% निकालेंगे तो एक आएगा। ऐसे ही यहाँ पे जोड़ दिया जाता है तो वह संख्या 750 हो जाती है। यहाँ जोड़ने पे क्या होगा, यहाँ हम मान लेंगे कि जो हमारी मूल संख्या यानी प्रारंभिक संख्या है ये है चार, जो हर में रहता है उसी को हम प्रारंभिक संख्या मानते हैं। तो ये हमारा हो जाएगा प्रारंभिक संख्या जो कि चार यूनिट है। ठीक, इसमें जोड़ने के लिए कहा है तो चार का जब हम 25% निकालते हैं ना तो एक आता है, तो एक को हम चार में जोड़ देंगे तो हो जाएगा पाँच यूनिट बराबर दिया हुआ है। जोड़ने के बाद पाँच यूनिट हो रहा है, लेकिन क्वेश्चन में दिया हुआ है कि वो 750 हो रहा है, तो पाँच यूनिट का मान हो जाएगा 750। तो यहाँ से एक यूनिट का मान कितना होगा, पाँच से सात सौ पचास को काट देंगे तो पाँच एक कम पाँच, यहाँ से ऐसे काट देंगे, पाँच एक कम पाँच, पच्चीस हो गया, पाँच पच्चीस पच्चीस और ये जीरो, यानी एक यूनिट का मान हो जाएगा एक सौ पचास। हमें कितना चाहिए? प्रारंभिक संख्या पूछा है ना, तो प्रारंभिक संख्या है चार यूनिट, इसलिए चार यूनिट बराबर चार गुणे एक सौ पचास बराबर पंद्रह चौका साठ, एक जीरो यहाँ से हो जाएगा, यानी छः सौ, यही आंसर हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है, अगर किसी संख्या में उस संख्या का सोलह सही दो बटा तीन परसेंट जोड़ दिया जाए तो वह संख्या पाँच सौ साठ हो जाती है, तो प्रारंभिक संख्या बताइए। तो हम percentage से इसको भी सॉल्व करेंगे, सोलह सही दो बटा तीन परसेंट, तो लिखेंगे सोलह सही दो बटा तीन परसेंट को जब हम भिन्न में चेंज करेंगे तो पहले तो ये मिश्रित भिन्न है, इसको सरल में चेंज करेंगे तो सोलह गुणे तीन प्लस दो यानी सोलह तिया अड़तालीस प्लस दो पचास, यहाँ सोलह में तीन का गुणा करते हैं सोलह तिया अड़तालीस, दो जो अंश है उसको जोड़ देते हैं दो पचास बटा तीन जो हर होता है वो वही रहता है। और जब हम percentage को हटाएंगे तो सौ से भाग दे देंगे। अब इसको सॉल्व करेंगे, जीरो से जीरो कट जाएगा, पाँच दूना दस, तीन दूना छः, यानी ये हो जाएगा एक बट्टा छः। अब क्वेश्चन में जो कहा है कि किसी संख्या में उसी संख्या का सोलह सही दो बटा तीन परसेंट, यानी सोलह सही दो बटा तीन परसेंट यानी छः का जब हम सोलह सही दो बटा तीन परसेंट निकालेंगे तो एक आएगा। यानी जो हर में होता है जिस percentage का मान ये होता है उसी का percentage वैल्यू एक आता है, यानी वो अंश आता है। यहाँ हम मान लेंगे कि प्रारंभिक संख्या है छः, ये जो छः है हमारी प्रारंभिक संख्या है। प्रारंभिक संख्या में ही छः का सोलह सही एक बटा दो परसेंट एक है, तो इसी को हम जोड़ देंगे। छः में एक को जोड़ेंगे तो हो जाएगा सात यूनिट। और जोड़ने के बाद जो बताया है वो कहा है कि वह संख्या पाँच सौ साठ हो जाती है। यहाँ सात यूनिट हो रहा है और यहाँ हो रहा है पाँच सौ साठ, यानी हम निकालेंगे एक यूनिट का मान तो हो जाएगा अस्सी, आठ सत्ते छप्पन, सात से जब छप्पन को काटेंगे तो आठ, फिर जीरो, अस्सी हो जाएगा। अब यहाँ हमारी प्रारंभिक जो संख्या है वो है छः यूनिट। छः यूनिट है तो छः गुणे अस्सी बराबर हो जाएगा छः बटे अड़तालीस, जीरो बढ़ जाएगा, यानी छः यूनिट यानी प्रारंभिक जो संख्या है वो चार सौ अस्सी हो जाएगा। यही हो जाएगा आंसर।